नमस्कार, हमारे सामने एक हॉरोस्कोप है 15 जुलाई 2011, नौ बजकर पंद्रह मिनट प्रातः इनका जन्म हुआ है। सिंह लगन और धनु राशि की ये कुंडली है। सबसे अच्छी बात किसी कुंडली के अंदर अधिकतर मैं जो देखता हूँ, अगर लगन और राशि के मालिक में आपस में मित्रता होती है तो ये जीवन में सामंजस्य बैठाने में बहुत अच्छी मदद करती है। लगन सिंह लगन सूर्य का लगन है और राशि के मालिक बृहस्पति हैं, और यहाँ पर बृहस्पति ने, अकेले बृहस्पति ने आपके लगन को भी और आपके पांचवें घर को और नौवें घर को, यानी जो एक लक्ष्मी त्रिकोण होते हैं उनके लिए एक बहुत अच्छा संयोग बनाया है। यहाँ बृहस्पति ये देखिए नवम भाव में बैठे हैं, लगन को दृष्टि दे रहे हैं, पंचम को दृष्टि दे रहे हैं, पांचवी और नौवीं दृष्टि दे रहे हैं, और यहाँ बृहस्पति आपकी धनु राशि के मालिक भी हैं। यानी अकेला बृहस्पति जीवन में लक्ष्मी त्रिकोण बनाने में सक्षम है। जीवन में ऐसे योग ओवरऑल आपको हेल्प करते हैं, यानी जीवन में जब से आप पैदा होते हैं और जब तक आप ईश्वर के पास तक जाते हैं तब तक आपको धन से संबंधित चिंताएं जीवन में ये प्लैनेट्स नहीं होने देते। बहुत अच्छी स्थिति है। कभी-कभी मैंने देखा है ऐसे लोगों का जो मैच्योरिटी लेवल है तो थोड़ा सा स्लो होता है, थोड़ा सा मैच्योरिटी आने में ऐसे लोगों को समय लगता है, सामाजिक समझ होने में समय लगता है। बाकी ओवरऑल देखें तो बहुत अच्छी कंडीशन बृहस्पति ने यहाँ शो की है। लगन सिंह लगन स्थिर लगन है, रॉयल साइन का लगन है और स्वभाव में स्थिरता के साथ साथ सात्विकता देता है, राजसिकता देता है, तामसिक गुणों से दूर रखता है। योग कारक मंगल की लगन पर दृष्टि है। आपका मंगल केंद्र और त्रिकोण दोनों का मालिक है और बैठा है कर्म भाव में केतु के साथ है। मंगल और केतु को आप ये समझ सकते हैं कि मंगल का जो व्यवहार है ऐसा ही व्यवहार केतु का है, जैसे कहते हैं कुजवत केतु। तो ये कोई खराब योग नहीं है। जब ये कर्म भाव में होता है तो व्यक्ति को कर्म के प्रति मेहनत करने की क्षमताएं प्रदान करता है। लग्नेश एकादश में, लगन का मालिक एकादश में, यानी आपका जो बॉडी है, आपके जो लगन है वो लाभ से जुड़ गया है और शुक्र के साथ बहुत सुंदर राजयोग में लिप्त है। शुक्र कर्मेश हैं, सूर्य लग्नेश हैं, तो फिर से एक बहुत सुंदर राजयोग। यहाँ पहला राजयोग धनयोग बनाया बृहस्पति ने, दूसरा बनाया मंगल ने, तीसरा बनाया सूर्य शुक्र ने। तो ये सिचुएशंस अपने आप में बहुत अच्छी देखी गई है। दो धन भाव का मालिक यानी ग्यारहवें घर का और दूसरे घर का जो मालिक है, ये दो जगह से धन प्लेनेट देने वाला प्लेनेट बुध कुंडली के बारहवें घर में बैठा हुआ है। बारहवां घर सोर्स ऑफ इनकम का होता है, सॉरी बारहवां घर दूर की यात्राओं का, विदेश यात्राओं का, दूर स्थान से धन कमाने का होता है। और जब आपके लाभ स्थान के मालिक वहाँ पहुँच जाएं तो कभी-कभी ऐसे सिचुएशन में व्यक्ति अपने जीवन में जन्म स्थली से कहीं दूर जाके काम करता है, या कह सकते हैं कि विदेश में जाना भी संभव है।
शनि इस कुंडली के अंदर अच्छा ग्रह नहीं माना जाता। सिंह लगन के लिए शनि को अच्छा ग्रह नहीं है, क्योंकि वो आपके छठे और सातवें घर का मालिक है। छठा घर झगड़े झंझट रोग ऋण रिपु के लिए जाना जाता है, तो सप्तम भाव अगर पद प्राप्ति के लिए पति के लिए है तो ये मार्केश स्थान भी कहलाता है। अब राशि आपके शनि जो है आपकी दूसरे घर में बैठे हुए हैं। षष्ठेश जब जब दूसरे घर में बैठता है तो ये धन के लिए अच्छा नहीं माना जाता। जीवन में कभी भी शनि की दशाएं आती हैं तो आपको पैसे से संबंधित तकलीफ़ या किसी व्यक्ति विशेष द्वारा धोखे से आपका पैसा ले लेना, आपका पैसा कहीं लग गया वहाँ पर वो पैसा फंस गया है, वैसी सिचुएशंस को भी ये शो करता है। थोड़ा सा वाणी पर आपको संयम रखना चाहिए, एक्स्ट्रा बोलने से बचना चाहिए। जब सप्तमेश दूसरे घर में बैठता है, कहीं ना कहीं पति पत्नी के बीच में पैसे को लेकर जीवन में थोड़ा सा विवाद संभव हो सकता है। ये स्थिति थोड़ा विवाह में विलंब कराने में भी सक्षम है। नवांश कुंडली में लगन में दो ग्रह बैठे हैं, शनि और सूर्य। दोनों ही अगर मालिक के बात बारे में बात करें, एक अष्टमेश है एक तृतीयेश है, दोनों लगन में बैठे हुए हैं, तो ये सिचुएशन ज़्यादा अच्छी नहीं मानी गई है लगन के लिए। लगन का मतलब होता है नवांश का लगन, ये विवाह का लगन है। और यहाँ भी देखिए आप, जो सप्तमेश है वो भी अपनी राशि से अष्टम में गया है, यहाँ भी सप्तमेश अपनी राशि से अष्टम में गया है, तो थोड़ा सा वैवाहिक जीवन के लिए चिंताजनक लकीरें हैं। तो इनका जो विवाह है वो थोड़ा कुंडली मिलान का सहारा लेकर कराइएगा, गुण मिलान ना कीजिए। <clears throat> धनु राशि को साढ़े साती का चरण चल रहा है काफ़ी लंबे समय से, और अंतिम चरण चल रहा है साढ़े साती का। तीसरा चरण शनि का गोचर छठे घर में आ चुका है, तो तीसरा चरण कुंभ धनु राशि वालों के लिए कोई खराब नहीं है। चंद्रमा की महादशा इस बच्चे को चल रही है 2017 से। चंद्रमा मन का मालिक होता है, मानसिकता का मालिक होता है। आपकी मेंटली कंडीशंस चंद्रमा पर आधारित होती है। चंद्रमा इस कुंडली के अंदर आप देखें पंचम भाव में बैठा है। पंचम भाव शिक्षा का स्थान है, लेकिन चंद्रमा द्वादशेश होकर बैठा है। जब द्वादशेश होकर चंद्रमा बैठे और अभी बच्चे की जो उम्र है वो महज आठ साल है। आठ साल के बच्चे के जीवन में चंद्रमा की दशा अगर उसको इस तरीके की आती है तो थोड़ा सा मन के अंदर जो है उथल पुथल रखती है। एकाग्रचित होना थोड़ा सा मुश्किल होता है। एक तो चंद्रमा द्वादशेश है, पंचम में बैठा है, बहुत अच्छी बात यह है कि शिक्षा स्थान में बैठा है। दूसरा, मंगल उसको देख रहा है आठवीं दृष्टि से, सूर्य शुक्र भी उसको देख रहे हैं और बृहस्पति भी उसको देख रहा है। यानी सारे ग्रह मिलकर देखें तो चंद्रमा पर एस्पेक्ट डालते हैं। ये पॉजिटिविटी के लिए बहुत अच्छा है।
एजुकेशन हो रही है, चलती रहेगी। एक आठ नौ साल के बच्चे से हम जितनी उम्मीद कर सकते हैं उसके हिसाब से स्थिति बेहतर रहेगी, लेकिन थोड़ा सा मिजाज जो है वो चेंजेबल रहेगा। अभी चंद्रमा की दशा 2027 तक चलेगी। 27 का मतलब है जीवन के लगभग 16 वर्ष तक चलेगी। तो एजुकेशनली कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन मिजाज को ये चेंज करने में सक्षम है। आप नवांश कुंडली में भी देखिएगा चंद्रमा सप्तम भाव में बैठे हैं, लेकिन वहाँ दो अशुभ ग्रह शनि और सूर्य उसको देखते हैं। तो मूड चेंज, मूड का स्विंग होना ऐसे लोगों में बहुत ज़्यादा देखा जाता है। चंद्रमा को ब्लड का कारक भी कहा जाता है। रक्त से संबंधित विकार, त्वचा से संबंधित रोग। अब जैसे जैसे व्यक्ति के ब्लड सर्कुलेशंस होते हैं वैसे वैसे उसका मूड होता है, क्योंकि ब्लड सर्कुलेशंस में आप देखते हैं जिनको हाई बीपी लो बीपी की प्रॉब्लम्स होती हैं वो ब्लड से पे आधारित होती हैं। उनका बीपी लो है तो उनका स्वभाव कुछ और है, उनका बीपी हाई है तो उनका स्वभाव कुछ और है। अब ऐसा ही एक बच्चे को दशा चल जाए चंद्रमा की और चंद्रमा यहाँ पे इस तरीके से स्थिति में हो तो बच्चे का जो मिजाज है वो समय समय पर चेंज होगा। थोड़ा सा इनको समझने में आपको थोड़ी कठिनाई होगी। जैसे जैसे उम्र आगे चलेगी वैसे वैसे इनकी जो स्वभाव है उसमें काफ़ी चेंज आता रहेगा। बाकी कोई बड़ी प्रॉब्लम्स की स्थिति यहाँ नहीं दिखती है। कभी कभी, क्योंकि अभी तो बच्चा बहुत छोटा है, मैंने महिलाओं की कुंडली पर कुछ शोध किए थे, मैंने वहाँ भी देखा है जब इनको मेंसेस साइकिल शुरू होता है तो इनको शुरुआत में काफ़ी प्रॉब्लम्स होती हैं, क्योंकि चंद्रमा ब्लड से रिलेटेड है, फ्लो से रिलेटेड है। बाकी कोई बड़ी समस्या नहीं दिखती है। मैं इस हॉरोस्कोप को एजुकेशनली देखूं तो बहुत अच्छा है, क्योंकि अभी चंद्रमा है, 16 साल की उम्र के बाद अच्छी दशा मिल रही है मंगल की। मंगल योग कारक होकर कर्म में बैठा है और 16 साल से लेकर 23 साल की उम्र तक आएगा मंगल। मंगल इस कुंडली के अंदर योग कारक कर्म भाव में, यानी प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन शो हो रही है। यहाँ भी देखिए आप, कर्म की कुंडली में मंगल लग्नेश होके बृहस्पति चंद्रमा के साथ बहुत सुंदर योग में है। तो एजुकेशनली देखें तो बहुत अच्छी सिचुएशंस मुझे यहाँ दिखाई दे रही है। जो भी एजुकेशन होगी वो नॉन टेक्निकल एजुकेशन नहीं होगी। तकनीकी शिक्षा के बहुत अच्छे संकेत यहाँ दिखाई दे रहे हैं। बच्चा भविष्य में अच्छी प्रगति करेगा एजुकेशनली तौर पे, उसमें भी कोई संदेह यहाँ नहीं है। नवांश कुंडली में मंगल नीच का हो गया है। ये देखिए आप, मंगल यहाँ नीच के हैं। जब प्लेनेट नीच का हो जाता है लेकिन साथ में बृहस्पति उच्च का है, तो ये स्थिति क्या करती है, नीच के प्लेनेट और उच्च के प्लेनेट में सिर्फ इतना अंतर है, नीच का प्लेनेट व्यक्ति से थोड़ा एफर्ट ज़्यादा कराता है, उच्च का प्लेनेट आपको कोई तकलीफ देता नहीं है। वो कहता है मैं अपनी तरह के सक्षम हूँ, आप अपना काम करे जाओ, रिजल्ट देना मेरे हाथ में। तो यहाँ मंगल कहने को शुक्र की राशि में केतु के साथ है, लेकिन योग कारक होकर दशम में बैठना एक बहुत अच्छी स्थिति है, लेकिन शत्रु की राशि में केतु के साथ होना एफर्ट्स दिखाता है। वहीं नम-, मंगल नवांश में नीच का है, लेकिन दशमांश में बहुत अच्छी पोजीशन में पहुंचा। तो मंगल की दशा को मैं अगर ओवरऑल कहूँ तो ये कोई ख़राब दशा नहीं है। बच्चे को इस दौरान अपनी एजुकेशन पर ध्यान देना चाहिए, कंपटीशन वगैरह की तैयारी करके कोई एग्ज़ाम वगैरह क्रैक करने में ऐसा व्यक्ति सक्षम है। लेकिन जब तक चंद्रमा की दशा चलेगी जून 27 तक, तब तक थोड़ा स्वभाव को लेकर समय-समय पर चेंजिंग होगा। हो सकता है उसके लिए आपके मन में भी चिंता रहे कि भाई आखिर होगा क्या। कभी इसका मूड बहुत अच्छा होता है, कभी इसका मूड बिल्कुल ख़राब होता है, कभी ये कुछ कहती है, कभी ये कुछ कहती है, तो उस चीज़ को लेके थोड़ा सा प्रॉब्लम्स आपको आ सकती हैं। ऐसे लोगों को आप भगवान शिव की आराधना में जितना ज़्यादा डालेंगे, बच्चों को बोलो कि बेटा आप ओम नमः शिवाय मंत्र बोलो, सोमवार के सोमवार अगर आसपास कहीं शिव मंदिर है तो वहाँ जाया करें, वो इनके लिए बहुत फ़ायदेमंद रहेगा। अभी ये बहुत छोटे हैं तो इनको रत्न पहनाने की कोई आवश्यकता नहीं है। ओवरऑल चार्ट बहुत अच्छा है, ईश्वर ने चाहा तो ये अच्छी खासी तरक्की जीवन में करेंगे। भगवान शिव की शरण में जाना इस इन व्यक्ति के लिए बहुत ज़्यादा बेहतर रहेगा। भगवान शिव की किसी भी प्रकार से आप चाहे तीर्थ स्थानों के दर्शन कराओ, ज्योतिर्लिंग के दर्शन कराओ, बहुत सारे सिद्ध स्थान हैं भगवान शिव के, वो इनको इन दौरान अगर होते हैं तो जो थोड़े बड़े दोष होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। तो ये था आपके हॉरोस्कोप का एनालिसिस। ईश्वर कृपा से करियर वाइज देखें, एजुकेशन वाइज देखें, ओवरऑल लाइफ देखें तो ठीक है इनकी। ईश्वर इनको अच्छी खासी तरक्की प्रदान करें, ऐसी मेरी भी प्रार्थना है। नमस्कार।